नमस्कार, मैं हूँ श्रद्धा, आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करती हूँ हमारे इस विशेष कार्यक्रम भविष्य दर्पण में इस कामना के साथ कि आप सभी के जीवन में सुख, समृद्धि और शांति का वास हो और तमाम तकलीफें आपके जीवन से हमेशा के लिए दूर हो जाएं। अपनी कुंडली आप दिखवाते हैं और कुंडली दिखवाने के बाद जब आपको पता चलता है कि भाई कुंडली तो बिल्कुल ठीक है, लेकिन जब अपने जीवन की परेशानियों के बारे में आप सोचते हैं तब समझ में आता है कि परेशानियां तो ज्यों की त्यों हैं। अब उसके बाद एक क्वेश्चन और उठता है कि मैंने कुंडली दिखवाई थी, कुंडली जब बिल्कुल ठीक है तो फिर मेरे जीवन में क्यों परेशानियां हैं? कहीं ऐसा तो नहीं कि जिस घर में आप रहते हैं, जिस ऑफिस में आप जाते हैं, जहां पर आप काम करते हैं, वहां का वास्तु बिगड़ा हुआ हो। जी हाँ, आज वास्तु के बारे में ही बात करेंगे, जानेंगे कि कितना महत्वपूर्ण है वास्तु हमारे जीवन के लिए, हमारे जीवन की जो परेशानियां हैं वो उनको कितना ज़्यादा उत्पन्न कर सकता है और साथ ही साथ अगर हमारे घर का वास्तु ठीक है तो जीवन की परेशानियों को किस प्रकार दूर भी कर सकता है। इसके अलावा वास्तु से संबंधित बहुत सारे प्रश्न जो हमारे दिमाग में अक्सर कौनते रहते हैं। एक प्रश्न जरूर आपको बता दूं कि जब भी घर का वास्तु या फिर अपने ऑफिस का, जहां भी आप काम करते हैं, फैक्ट्री का वास्तु ठीक कराने की बात आती है तो मन में एक प्रश्न जरूर कौंधता है और वो प्रश्न ये होता है कि क्या अब घर तुड़वाना पड़ेगा? तो ये भी एक प्रश्न है जो मेरे दिमाग में बहुत दिनों से कौंध रहा है कि अगर घर का वास्तु ठीक नहीं है तो क्या यही एक ऑप्शन है? इसके बारे में भी चर्चा करेंगे, साथ ही लेंगे आपकी कॉल्स। नंबर्स बार बार आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश किए जा रहे हैं। चलिए करेंगे कार्यक्रम की शुरुआत। सबसे पहले स्वागत करेंगे हमारे एस्ट्रो मेडिकल एक्सपर्ट आचार्य jpsingh जी का। बहुत बहुत स्वागत है आचार्य जी आपका, नमस्कार।
धन्यवाद, नमस्कार।
वास्तु के बारे में जानना चाहूंगी मैं आपसे कि क्या भूमिका की भूमिका है आखिरकार वास्तु की हमारे जीवन में। कई बार क्या होता है, हम अपनी कुंडली दिखवा लेते हैं और कुंडली दिखवाने के बाद पता चलता है कि सारे ग्रह ठीक हैं, सब ठीक है। इस टाइम पे तो मैंने बहुत बार ये लाइन सुनी है, मुझे नहीं लगता इस टाइम पे आपको परेशान होना चाहिए, ये तो आपका बहुत अच्छा पीरियड चल रहा है, इस टाइम तो बल्कि आपके पास पैसा आना चाहिए।
बिल्कुल।
लेकिन जब वास्तविकता हमारे सामने होती है आचार्य जी, और हमें हमारे हम जो झेल रहे हैं, हम जो आ, हम जो महसूस कर रहे हैं वो उससे बिल्कुल परे है। ऐसे समय में वास्तु की तरफ हमें कितना ध्यान देना चाहिए और वास्तु का क्या अहम योगदान है, ये मेरा प्रश्न है।
बिल्कुल। सर्वप्रथम दर्शकों सादर प्रणाम और ओम गंगणपतये नमः। <clears throat> देखिए, हम वास्तु को सिर्फ दो ही रूपों में जानते हैं कि हम सिर्फ उससे दिशा की तरफ बात करते हैं या हम, हम ये देखते हैं कि हमारा घर पूरब मुख होना चाहिए। अधिकतर लोगों की यही भ्रांति है। जबकि वास्तु को अगर हम देखें तो पृथ्वी की वास्तविक स्थिति की बात करता है। वास्तु हमें ये सिखाता है कि हमें जीवन यापन के लिए हम प्रकृति के साथ चलें तो बेहतर है, अन्यथा हमें संघर्ष करना होगा। ये जो भाषा है ये प्रवर्तित करती है कि हमें कहाँ किस चीज़ से लाभ लेना है, ये जानना है। तो इस स्थिति में सबसे पहली बात आती है कि हमें वास्तविक स्थिति को किस तरह से जानना है। अब महत्वपूर्ण बात आती है कि हमें वास्तु के नियम क्या हैं और हमें उसको किस तरह अपनाना है।
हम्म।
तो सबसे पहली बात आती है कि पत्रिका के आधार पर आप वास्तु को लेकर चलें।
आपकी पत्रिका क्या कहती है उसके आधार पर। दूसरी बात खास तौर पे कि जब खास तौर पे जैसे भी बताया गया कि आपके दिन तो बहुत अच्छे चल रहे हैं पर आप समस्या बता रहे हैं, बड़ी अजीब सी बात है, ऐसा हो नहीं सकता आपके साथ में। तो ऐसा कब होता है, ये तारतम्य क्यों नहीं होता? ये इसीलिए नहीं होता कि आपकी पुस्तिका में बेशक गजकेसरी योग हो या महालक्ष्मी योग हो, और धन की निर्धनता का ऐसा समय बन जाता है कि आदमी दुखी होकर ये कहने लगता है कि मैंने ऐसे कौन से कर्म कर दिए जो एक पैसे पैसे को मोहताज हो रहा हूँ। उसका कारण होता है कि हम अपने घर में रखी है, कार्य में कार्यरत हूँ और मैं देखता हूँ कि मैंने जब भी वास्तु निरीक्षण किया तो मुख्यतः वास्तु की कमियाँ देखो दिशाओं के आधार पर नहीं, इंटीरियर के आधार पर मुझे ज़्यादा देखने को मिलती हैं।
हम्म।
और साथ में एक और चीज़ देखने को मिलती है कि वहाँ पर वहाँ भूमि निरीक्षण नाम की कोई चीज़ नहीं है।
हम्म।
अगर आप फ्लैट में भी रहते हैं तो भी हम ये देखते हैं कि निश्चित तौर पर हम इंटीरियर नहीं वहाँ ठीक करते। देखिए दस मंजिला इमारत है, अब उसमें वास्तु बिल्डिंग का तो नहीं चेंज किया जा सकता। आप अपने फ्लैट का करना चाहते हैं तो भी नहीं कर सकते क्योंकि उसका इंफ्रास्ट्रक्चर वैसे ही बना है, वो बीम्स पे पिलर्स पे जो बना है वो वहीं रहने वाला है, तो आप उसे बदल नहीं सकते। तो आप अपने इंटीरियर में बदलाव कर सकते हैं, वहाँ अंदर यंत्र स्थापित कर सकते हैं या और विधाएँ हैं जिनकी आप उनको ठीक कर सकते हैं। पर सबसे पहली बात आती है कि आपने कौन सी चीज़ कहाँ रखी है, ये जानना ज़रूरी है। और अगर आप ये नहीं जान रहे हैं तो आप अपने लिए एक बहुत बड़ी समस्या खड़ी कर रहे हैं। दूसरी चीज़, आप प्लॉट लेके बनाना चाहते हैं, अपनी इच्छा से बनाना चाहते हैं और भूमि निरीक्षण नहीं कराते। भूमि निरीक्षण क्या चीज़ है ये सबसे पहले जाननी ज़रूरी है। लोग समझते हैं कि आकर सिर्फ धरती को देख के चले जाना है, नहीं, वहाँ पर सोल टेस्टिंग करी जाती है कि वो धरती उपजाऊ है नहीं है, वो किस प्रकार की धरती है, वो मारक तो नहीं है, कहीं वहाँ पर किसी प्रकार का दुष्प्रभाव तो नहीं है। उसमें सारी चीज़ें चेक करी जाएंगी, सिर्फ एक विधा से नहीं वहाँ चेक होगा। और उसके बाद ही आपको हम ये क्लियरेंस देंगे कि हाँ आप इस पर मकान बना सकते हैं। कई बार हम देखते हैं, मैं मुझे याद आता है मैं वास्तु निरीक्षण के लिए गया और उन्होंने वहाँ फैक्ट्री बनानी थी और उस फैक्ट्री के अंदर करोड़ों रुपया इन्वेस्ट होना था। तो मैंने उनसे कहा कि साहब अगर आप मुझे आप समय दें तो मैं भूमि निरीक्षण करूँ। उन्होंने कहा बिल्कुल ठीक है आचार्य जी, आप जैसे चाहें वैसे करें। आप यकीन मानिए मैंने वहाँ पर दो तीन टेस्ट करे जो भूमि निरीक्षण के लिए किए जाते हैं, और जब उन टेस्ट के बाद मैंने वहाँ पर रहने वाले चौकीदार से दो प्रश्न पूछे तो वो आश्चर्यचकित रह गया कि आचार्य जी आपने ये प्रश्न कैसे पूछ लिया। मैंने कहा साहब ये फैक्ट्री जब बंद हुई थी तो उस समय ख़ास तौर पे जो इनके मालिक थे उनकी पार्टनरशिप पहले डिसॉल्व हुई, फैक्ट्री बाद में बंद हुई, और साथ में यहाँ वर्करों को चोट बहुत लगती थी। और अब भी अगर आप देखें तो ऐसा होता है। और दूसरा प्रश्न मैंने उनसे ये पूछा कि साहब आप मुझे कृपया ये बताएं कि यहाँ पर अक्सर जो भी रात को रुकता है उसे बड़ी दिक्कत का सामना करना पड़ता है या कई बार उसकी तबीयत ख़राब हो जाती है। उसने कहा बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आचार्य जी, मैं कई बार बीमार पड़ चुका हूँ और मैं ये सोचता हूँ कि अकेला हूँ, फैक्ट्री में बैठा हूँ, तो कई बार मौसम की वजह से या कई बार कह लीजिए हम अकेले बैठे रहते हैं तो इस वजह से भी तबीयत ख़राब हो जाती है।
पर अब आपकी बात सुनकर ऐसा लगता है कि कुछ ऊपरी चक्कर है। तो उसने जब ऐसा बोला तो मैंने कहा हाँ मेरे बंधु, यहाँ वैसी ही एक स्थिति है जिसके कारण आप बार बार इस स्थिति में आ रहे हैं। कहते हैं मेरा मन तो कहता था पर मैं किसी से कहूँगा तो लोग मुझे पागल कहेंगे, पर नहीं, ये है यहाँ पर। तो ऐसी स्थितियाँ ही हम अनुभव करते हैं जब हम वास्तु निरीक्षण की बात करते हैं, भूमि निरीक्षण की बात करते हैं। पर हमने मुख्यतः वास्तु को सिर्फ एक ही दिशा में देख रखा है कि हम उसको सिर्फ इस तरह देखते हैं खिड़की दरवाजे कहाँ होने चाहिए, हमारा बेड कैसा होना चाहिए, इससे आगे हम नहीं बढ़ते।
हम्म।
तो वास्तु इससे कहीं आगे है और उससे आप जान सकते हैं अपने जीवन के बहुत सारे रहस्य। और मैं तो यहाँ तक कहूँगा कि आपके चेहरे मोहरे पर भी इसके प्रभाव दिखाई देने लगते हैं, क्योंकि जिस स्थान पर आप रहते हैं उस स्थान विशेष का प्रभाव आपके शरीर पर भी पड़ता है, क्योंकि नकारात्मक ऊर्जा निश्चित तौर पर आपके चेहरे मोहरे पर दिखाई देने लगती है। और उससे बचने का तरीका यही है कि हम उस चीज़ों का निरीक्षण कराकर उनको ठीक कर लें, अन्यथा वो एक विकराल रूप धारण करके हमारे जीवन को कहीं ना कहीं संकट में भेज देते हैं।
अच्छा, चेहरे की आपने बात कही तो हम आपसे जैसा कि बार बार कहते हैं कि जीवन में कोई भी समस्या है, डेट ऑफ बर्थ आपके पास नहीं है, सही समय नहीं होता है बहुत से लोगों के पास, और फिर ये समस्या होती है उनके सामने कि क्या मेरे भविष्य को कोई नहीं बता सकता। ऐसे में आप अपनी फोटो भेजें, आपकी फोटो के माध्यम से बताया जाएगा आपके जीवन की जो परेशानियां चल रही हैं, क्यों चल रही हैं और कैसे उनको दूर किया जा सकता है। आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, केवल अपनी फोटोग्राफ भेजनी है। एड्रेस आपके सामने कार्यक्रम के अंत में आपको दिखाया जाएगा, साथ ही साथ नंबर्स फ्लैश किए जा रहे हैं, आप संस्था में फ़ोन करके भी इसकी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा अभी वास्तु से संबंधित जब बात चली रही है तो आचार्य जी ने बताया कि चेहरे पर भी आपके नजर आने लग जाता है कि घर का वास्तु अगर ठीक नहीं है तो, तो उसका भी उपाय जो है वो करे जाएंगे और इन परेशानियों से आपको बाहर निकाला जाएगा। अभी हम वास्तु की बात कर रहे हैं, इंटीरियर की आपने बात करी, मुझे याद आता है कि लोग कहेंगे कि अपने एक्सपीरियंस बहुत शेयर करती हूँ। आपको याद हो तो मैंने एक दिन आपसे पूछा था कि मैंने अपने घर में एक बड़ा सुंदर सा वॉल पे एक दीवार पर एक बड़ी सुंदर सी खूबसूरत सा एक कपड़ा लगाया है जिसमें हाथी बने हुए हैं ऑरेंज कलर का, तो आपने मुझसे कहा था फौरन उतार दो, उसमें हाथी लगे हुए हैं, तुम्हें वो नहीं लगाना चाहिए।
हम्म, हम्म, हम्म।
और मैंने आपसे रीज़न पूछा था, आपने कहा था कि राहु की वजह से। अच्छा, और ये सच्चाई है कि वो जितने दिन मैंने लगाया तो एक प्रॉब्लम से मैं परेशान चल रही थी और मैं जैसे ही हटाया वो प्रॉब्लम दूर हो गई। तो मैं ये जानना चाहूंगी कि कई बार हम अपने घर को खूबसूरत बनाने के लिए कि ये खूबसूरत लग रहा है घर में ला के रख लो, ये खूबसूरत लग रहा है घर में ला के रख लो, इसको हम रख लेते हैं तो इसका कितना ज़्यादा प्रभाव पड़ता है हमारे घर पर, हमारे जीवन पर और आसपास के माहौल पर।
बिल्कुल। देखिए, सबसे महत्वपूर्ण बात ये निकल कर आती है कि हम इंटीरियर की बात जब करते हैं तो हम सजाना चाहते हैं, संवारना चाहते हैं।
हम्म।
अब इस साज सज्जा के अंदर कई बार हम कुछ ऐसी गलतियां कर बैठते हैं जिसकी वजह से बहुत सी दिक्कतें पैदा हो जाती हैं। क्यों? क्योंकि हम ये नहीं जानते कि इसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या हैं, क्योंकि हम पॉजिटिवली सोच रहे हैं कि साहब हम सजा रहे हैं, खूबसूरत बना रहे हैं तो ये अच्छा ही होगा। अब अक्सर देखते हैं पेंटिंग्स की बात ही अगर हम कर लें तो हम देखते हैं घर में अलग-अलग तरह की पेंटिंग्स हम घर में लेके आते हैं, पर किस पेंटिंग का क्या महत्व है और वो हमारे पर क्या प्रभाव डालेगी हम कभी ध्यान नहीं देते। दूसरी बात, कई बार मैं लोगों को देखता हूँ फ्लावर पॉट्स रखते हैं, उसके अंदर फूल रखते हैं, वो किस तरह रखने हैं, कहाँ रखने हैं, कोई महत्व नहीं है, बस सजाना है और उनको लगता है ये सुंदर लग रहा है।
हम्म।
दूसरी स्थिति, हम एक्वेरियम रखते हैं घर को सजाने के लिए, खूबसूरती के लिए और अपने मन की शांति के लिए। बहुत अच्छी बात है, आप रखें, कोई दिक्कत नहीं। कहाँ रखना है ये सबसे महत्वपूर्ण है। आपको रखना भी है कि नहीं रखना, ये आपकी पत्रिका आपको बताएगी। क्यों? क्योंकि अगर आप पत्रिका के माध्यम से ये जानना चाहते हैं और समझना चाहते हैं तो निश्चित तौर पर इसके लिए बहुत आसान से रास्ते हैं। पर हम वास्तु को इस तरह समझते हैं, आचार्य जी को बुलाना पड़ेगा, उनसे संपर्क करना पड़ेगा, कोई किताब पढ़ के खुद ही कर लेते हैं या किसी से सलाह ले लेते हैं, कहीं अखबार में कोई टिप आई है उसको समझ लें। देखिए, वो सारी चीज़ें आपके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होती हैं। जो आप पे अप्लाई होता है वो आपकी पत्रिका के माध्यम से हो सकता है और आपके घर में जाकर ही देखा जा सकता है। कई लोग मेरे सामने नक्शा बना के ले आते हैं तो मैं उनसे एक बात कहता हूँ और अक्सर ये बात मैं कहता हूँ कि साहब आप मुझे ये नक्शा बना के दे रहे हैं और मैं किसी डिश की रेसिपी आपको लिख के देता हूँ, कृपया मुझे स्वाद बता दें, आप इस रेसिपी को पढ़ के क्या स्वाद बता सकते हैं? वो कहते हैं नहीं, हम पढ़ के नहीं बता सकते।
हम्म।
तो मैंने कहा मैं नक्शा देख के वास्तु कैसे निरीक्षण कर दूँ, क्योंकि जब स्थान विशेष पर जाकर ही पता लगेगा कि वहाँ क्या कमी है, वहाँ की एनर्जी कैसी है, वहाँ नेगेटिव है क्या है, पॉजिटिव है, ये सब जानने के लिए हमें वहाँ जाना पड़ेगा।
जी।
पर कहीं हम संकोच करते हैं कि आचार्य जी को लेके जाना पड़ेगा, वहाँ आएँगे तो पता नहीं हमें कितना प्रयास करना पड़ेगा। देखिए, अगर आप अपने जीवन को खुशहाल बनाना चाहते हैं और अपने जीवन में समृद्धि चाहते हैं तो इन छोटी-छोटी लापरवाहियों से आप अपनी समस्या को बढ़ा रहे हैं। और मैं ये चाहता हूँ कि किसी प्रकार से भी कोई भी समस्या का समाधान हम कर सकते हैं तो हम अग्रसर हैं। आप हमारी तरफ एक कदम बढ़ाते हैं, हम आपकी तरफ दस कदम बढ़ाना चाहते हैं। पर सबसे पहली बात है कि आपकी इच्छा हो, आपका मनोरथ हो। मैं अक्सर लोगों से एक बात कहता हूँ कि साहब, अगर आप मन में कोई इच्छा धारण करते हैं और उसके पीछे लग जाते हैं तो वो संपूर्ण होती है, क्योंकि सबसे पहली चीज़ होती है आत्मबल। आत्मबल तभी होता है जब हम अपनी मनोइच्छा को पूर्ति के लिए उसके पीछे लग जाते हैं। पर हमारी अगर श्रद्धा विश्वास नहीं है तो हम उसके पीछे नहीं लग सकते, क्योंकि अगर हम जीवन में सुख चाहते हैं तो सुख के पीछे भागना होगा। पर कई बार हम दुख का पल्लू पकड़कर वहीं बैठ के रोना चाहते हैं और ये कहते हैं कि नहीं देखिए हमारे भाग्य में तो दुख ही लिखा है, हम कहाँ कर सकते हैं।
हम्म।
सब कुछ आप कर सकते हैं, आप सुधार भी कर सकते हैं और बिगाड़ भी सकते हैं, पर अग्रसर आपको ही होना है, आपको ही समझना है कि मुझे अपने जीवन में किस प्रकार से सुख लेके आने हैं। और अगर ये आप चाहते हैं तो सबसे पहला काम आपको क्या करना है, आपको ये करना है कि अपने घर का वास्तु निरीक्षण कराइए, स्थान विशेष का कराइए। कई बार तो मैं कार्यालयों में गया, कई ऑफिसेस में जब मैं वास्तु विजिट करता हूँ और मैं देखता हूँ कि वहाँ बॉस के साथ परिस्थिति क्या है, वहाँ के एम्प्लॉयज़ के साथ परिस्थिति क्या है। मैं आपको इसका एक छोटा सा उदाहरण देता हूँ। मैं एक ऑफिस में वास्तु विजिट के लिए गया, वहाँ देखा कि वहाँ जो कर्मचारी हैं, क्लाइंट वहाँ बैठे हैं, एम्प्लॉयज़, वो बड़े परेशान और डिप्रेस बैठे हैं। उसका कारण क्या है? उसका कारण क्या है कि सबसे बड़ी बात वहाँ द्वार दोष है।
दूसरी चीज़ कि वहाँ एक चीज़ का ध्यान ही नहीं दिया जा रहा कि वो व्यक्ति किस मुख में कौन सा व्यक्ति बैठा है। ये सबसे बड़ी महत्ता की बात है कि जो व्यक्ति साउथ की तरफ फेस करके बैठा हुआ है, आप उससे उम्मीद नहीं कर सकते कि वो खुश रहेगा, क्योंकि जो यमपुरी की तरफ मुंह करके बैठा है तो यमराज का भय तो उसे खतरा बना हुआ है, उसे हमेशा अपनी नौकरी बचाने की लगी हुई है, क्योंकि आउटपुट दे नहीं पाएगा और निश्चित तौर पर वो व्यक्ति इस डर में जिएगा और इस डर में जब जिएगा तो वो निश्चित तौर पर उसके चेहरे पर दिखाई देगा कि वो क्या कर रहा है। साथ ही अगर हम वहाँ देखें कि उस कार्यालय की, जैसे मैंने आपको उदाहरण दिया कि वहाँ बॉस की प्रस्तुति क्या है, अब सिर के ऊपर बीम है, 24 घंटे इतना बोझ है, टेंशन में वो मरे जा रहे हैं और एंड में वो ये रिजल्ट चाहते हैं कि साहब मैं टॉप पे हूँ, तो कैसे होगा, नहीं हो पाएगा। अब इन छोटी-छोटी बारीकियों को अगर हम समझ लें और उन चीज़ों को थोड़ा कहीं रेमेडीज़ के थ्रू बदल दें, क्योंकि मैं अक्सर एक चीज़ चाहता हूँ वास्तु के साथ में कि तोड़ फोड़ इसका सोल्यूशन नहीं है, किसी चीज़ को तोड़कर दोबारा बनाना संभव नहीं है, हर व्यक्ति के लिए ये संभव नहीं है। कोई बहुत धनाढ्य है या चाहता है या कर सकता है तो बात अलग है, अदरवाइज़ हर व्यक्ति नहीं कर सकता। तो हम यही चाहते हैं कि वह व्यक्ति किस प्रकार से वास्तु का लाभ ले सके, क्योंकि वास्तु सबके लिए है, ये किसी एक व्यक्ति की जागीर नहीं कि वही व्यक्ति इसका लाभ ले, हर व्यक्ति इसका लाभ ले सकता है। और लेने के लिए सबसे पहली चीज़ है कि अपनी मनो इच्छा हो, आपकी आत्मबल हो आपके अंदर, कि आप चाहें मुझे अपने जीवन को किसी में सुखमय बनाना है, तो उसका माध्यम आपके सामने है। सिर्फ आपको प्रयास क्या करना है कि आपको अग्रसर होना है अपने जीवन को सुधारने के लिए, अपने जीवन में खुशियाँ लाने के लिए। पर अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो किसी को दोषी मत ठहराइए, ये मत कहिए कि मेरे जीवन में दुख हैं, क्योंकि आप दुखों के खुद ही वहाँ कर्ता धर्ता बन रहे हैं।
हम्म। जी।
अगर दुख हटाना चाहते हैं तो पहल करिए अपने दुखों को हटाने की, जानिए कि क्या कारण है आपके जीवन में उन दुखों का, उन रहस्यों को समझिए। कारण क्या है, हम कई बार हम देखते हैं छोटी-छोटी चीज़ें हैं और बहुत तंग करते हैं। घर में किस कलर को लेना चाहिए, कौन सी दिशा में क्या करना चाहिए, ये छोटी-छोटी चीज़ें हमें बताती हैं कि हम अपने जीवन को किस तरह सुखमय बना सकते हैं, पर हम इन पर ध्यान नहीं देते कि आपको वॉल पेंटिंग क्या लगानी है, आपको वॉल्स पे कलर कौन सा करना है, आपको कर्टन किस रंग के रखने हैं, आपको बेडशीट किस तरह की बिछानी है, आपने घर में एक्वेरियम रखना है नहीं रखना है, कोई पेट रखना है नहीं रखना है, और रखा है तो कहाँ बांधना है। सबसे बड़ी बात निकल कर आती है। आपने किचन बनाई है तो उसमें मसाले कहाँ रखने हैं, वाटर प्लेसमेंट कहाँ रखनी है, ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं। आप वास्तु के अकॉर्डिंग चीज़ें बना भी लें, बना बनाया मिल भी जाए आपको, और अंदर की प्लेसमेंट आप गलत कर लें तब क्या होगा?
हम्म।
क्योंकि आप देखिए किचन के अंदर वार्डरोब बना हुआ है, आपने कौन सी चीज़ कहाँ रखनी है आपको बताने कोई नहीं आएगा। थ्री साइड में बना हुआ है और आप कहीं पे कुछ भी रख सकते हैं, आपको फ्रीडम है। देन आप उसमें कुछ भी कहीं रखेंगे तो दिक्कत आपके लिए ही होगा। क्योंकि कई लोग शिकायत करते हैं हमसे कि साहब घर में बरकत नहीं है। अब बरकत क्यों नहीं है, उसका कारण आपके सामने हमने बताया कि आप छोटी-छोटी चीज़ों की गलतियों के कारण ये कर देते हैं। हम घर के अंदर हम ख़ास तौर पे लोग बार बना देते हैं, बहुत अच्छी बात है, जिनको शौक़ है बनाएं, पर हम तो इस चीज़ के अगेंस्ट हैं कि आप बार घर में ना बनाएं। पर अगर आप बना रहे हैं तो कहाँ बनाएं, क्योंकि हर जगह उठा के नहीं, कई बार मैं देखता हूँ पूर्व मुख मकान है, ईशान कोण में बार बनाई हुई है। अब आप समझ सकते हैं कि वहाँ क्या कर लिया है हमने और उससे दिक्कतें क्या पैदा होती हैं, घर में कलह शुरू होता है और धनहानि शुरू हो जाती है और व्यक्ति घर का मुखिया जो है वो नशे में चूर हो जाता है।
हम्म।
तो इस चीज़ को ध्यान से समझिए कि कहाँ गलतियाँ हैं और किन गलतियों से हमें क्या नुकसान हो रहा है और उसका कैसे सुधार करना है। अगर इन सारी चीज़ों को आप समझ जाते हैं तो मैं समझता हूँ कि हमारा ये परिश्रम आप तक पहुँचने का सफल हो जाता है और हम जो चाहते हैं कि आपको जीवन में किसी प्रकार से भी कोई दुख ना मिले, चाहे वो ज्योतिष के माध्यम से हो, चाहे वास्तु के माध्यम से हो, चाहे किसी भी और विधा से हम आपकी सहायता कर सकते हैं, तो हम अग्रसर हैं। बस सिर्फ चाह यह है कि आप भी उस चीज़ को समझें और उसका लाभ ले सकें।
लाभ ले सकें। और अब तो इसको इतना आसान कर दिया है कि सिर्फ फ़ोटो भेजें, आप अपनी फ़ोटो भेजें, जो समस्याएँ हैं, क्या समस्या है आपको बताया जाएगा और क्यों है ये भी बताया जाएगा। और सबसे बेस्ट पार्ट, क्योंकि हम पहले भी बात कर चुके हैं, क्या उपाय हैं वो भी खुद ही करे जाएंगे, क्योंकि आपको अगर कोई भी मंत्र उच्चारण या कुछ बता दिया, और उपायों के बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं, हज़ार बार व्यक्ति इतनी बार पूछ लेते हैं, उनकी कोई गलती नहीं है, लेकिन कि भाई सही हो सही हो, वो सही हो सही हो के चक्कर में एंड मोमेंट पर वो गलत होता है और फिर सब कुछ उलट पुलट हो जाता है।
बिल्कुल।
इट्स बेटर कि भाई डॉक्टर को ही करने दें अगर आप बीमार हैं। और जाहिर सी बात है, आप डॉक्टर के पास जाते हैं, आप थोड़ी ऑपरेशन करने खुद बैठते हैं, आप डॉक्टर को करने देते हैं और जैसा वो कहते हैं आप दवाई खाते रहते हैं। इसी तरह अपनी फोटो भेजें, बाकी सब आप डॉक्टर यानी कि आचार्य जी पर छोड़ दीजिए। आपको ठीक करना, आपके शरीर रूपी जो जीवन है इसको ठीक करना उनका काम है। सिर्फ फोटो भेजनी है, नंबर्स बार बार आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश किए जा रहे हैं। और कुछ लोगों को मैंने बड़ा सुना है, बड़े नेगेटिव होते हैं, कहते हैं अब हम क्या क्या चीज़ वास्तु के हिसाब से रखें, अब क्या हम ये भी वास्तु, उनके पास मुझे लगता है ये बहाने होते हैं कि अब क्या हम ये भी वास्तु के हिसाब से करें, अब ज़रूरी है मैं अपने घर में हमेशा इसी कलर के पर्दे लगाऊं। लेकिन यहाँ पर मैं एक चीज़ सोचती हूँ कि भाई जिस चीज़ से जीवन में खुशियाँ आ रही हैं, जिस चीज़ से जीवन में सुकून आ रहा है, शांति आ रही है, धन संपन्नता आ रही है, आप निरोग हैं, तो क्यों आप उसको करने से पीछे हट रहे हैं और फिर आप क्यों उसको आप महज ढकोसले का नाम ले रहे हैं।
हम्म,
और उसके बाद जब वो लोग बहुत परेशान हो जाते हैं तो फिर मैंने ऐसे लोगों को भी देखा है आचार्य जी, घूम फिर के फिर वो आते हैं कि नहीं मैं पहले तो नहीं मानता था लेकिन मैं इतना परेशान हूँ, अब मुझे लगता है ये करना चाहिए।
बिल्कुल।
तो इट्स बेटर कि आप उस सिचुएशन तक ना पहुंचें, पहले ही आप अपने घर के वास्तु को ठीक करा लें, अपने जीवन की परेशानियों को ठीक करा लें। नंबर्स बार बार आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश किए जा रहे हैं। अच्छा, मेरा अगला प्रश्न, वास्तु का जब भी नाम आता है मेरे मन में भी ये डर है, जिनका अपना घर है, एक तो घर बनाना इतना मुश्किल है आचार्य जी, आज के ज़माने में इंसान पाई पाई जोड़कर तो घर बनाते हैं, अब बन गया गलत या फिर हम फ्लैट सिस्टम जो हो चुके हैं ले लिया हमने, अब फिर ये डर रहता है कि क्या अब इसको तोड़वाया जाएगा, इज दैट पॉसिबल?
हम्म।
फ्लैट से तो बिल्कुल पॉसिबल नहीं है, और अगर अपना घर बनाया है तो भी घर को तोड़वाना और उसको फिर से बनवाना नॉट पॉसिबल. तो इस सिचुएशन में क्या कर सकते हैं?
देखिए, यही बात हम पहले भी कह चुके हैं कि हमें ये डर निकालना है कि वास्तु सिर्फ तोड़-फोड़ है। आपने जो गलत किया है उसको सुधारना है और सबसे बड़ा डर जो हमें है कि आप इंटीरियर में गलत ना कर दें। अब ये सोफ़ा यहाँ रखा है, इसे यहाँ रखने से क्या मुझे लाभ मिलता है? मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण देता हूँ। एक घर में गया वास्तु विजिट करने के लिए और उन्होंने मुझे शिकायत करी कि साहब हमारी लड़की की शादी नहीं हो रही है और शादी क्यों नहीं हो रही है कि जो भी लड़के वाले आते हैं वो देखते हैं, हाँ करते हैं और उसके बाद दोबारा वो पलट के नहीं देखते या उसके बाद वो दोबारा रिपीट ही नहीं करते उस बात को। हम पूछते हैं तो बताएंगे, देखते हैं, करते हैं, इस तरह कहते हैं। अब इसका कारण भी बताता हूँ, इससे आपको भी लाभ मिलेगा जिनके साथ ये समस्या है। वहाँ पे क्या स्थिति देखता हूँ कि जब घर में हम एंटर करते हैं तो जैसे ही हम देखते हैं कि जो सोफ़ा है वो मेन एंट्रेंस की तरफ फेस करके बैठा हुआ है, तो वो ये प्रदर्शित करता है कि आप आए हैं और चले जाइए, अब आपको रोकना नहीं चाहते हैं। तो ऐसी स्थिति में सबसे पहली चीज़ है कि एंट्रेंस से विपरीत होना चाहिए था वो सोफ़ा, वो अंदर की तरफ मुख करता हो, उसे बाहर का रास्ता नहीं दिखाना। हम अक्सर एक बाहर कहावत सुनाते हैं, इसको बाहर का रास्ता दिखाओ। तो हमें खास तौर पे जो ऐसा मेहमान है जिसे घर में रोकना है, लड़के वाले हैं, उन्हें हमें बाहर का रास्ता नहीं दिखाना है, उनको अंदर का रास्ता दिखाना है कि तुम यहाँ आए हो, हमारे हो जाओ।
हम्म।
तो ऐसी परिस्थितियाँ कौन बताएगा आपको कि आपके घर में क्या गलत है, क्यों आप सोचते हैं कि तोड़-फोड़ ही माध्यम है। और दूसरी बात, जैसे हम बार-बार एक जिक्र करते हैं कि फ़ोटो के माध्यम से आप ट्रीटमेंट ले सकते हैं, कैसे ले सकते हैं? सीधी सी स्पष्ट सी चीज़ है, आप अपना लेटेस्ट फोटोग्राफ हमें व्हाट्सएप के थ्रू भेजें, आप मेल के थ्रू भेजें, किसी तो विधा से भी आप भेजें, चाहे बाय कोरियर भेजें। इसके माध्यम से हम आपकी सहायता किस तरह कर सकते हैं और ये तक बता सकते हैं कि आपके घर का वास्तु गलत है, उसे ठीक करवा लीजिए, क्योंकि आपके चेहरे मोहरे पर वो सारी चीज़ें आ जाती हैं।
हम्म।
समुद्र शास्त्र के हज़ारों नियम आपके फेस पर अप्लाई होते हैं और साथ के साथ हम जब फेस रीडिंग करते हैं तो हमें ये पता लगता है और बहुत सारी विधाओं के माध्यम से हम ये जान जाते हैं कि आपका अमुक ग्रह भी ख़राब है, आपके साथ ये भी परेशानी है, आपको क्या मेडिकल प्रॉब्लम है, हम यहाँ तक ये भी जान सकते हैं। पर सिर्फ आपको ये प्रयास करना है कि आपको ये फोटोग्राफ भेजना है और अपनी डिटेल्स हमें नोट करवानी है, रजिस्ट्रेशन कराना है कि साहब मेरा ये फोटोग्राफ है, मेरा ये पता है। अगर आपको डेट ऑफ बर्थ टाइम पता है तो बताइए शौक से, और नहीं पता है तो भी कोई चिंता नहीं, हम आपकी सहायता करने के लिए अग्रसर हैं।
हम्म।
क्योंकि विदाउट डेट ऑफ बर्थ जो लोग ये सोचते हैं कि मेरे जीवन में तो अब कुछ हो ही नहीं सकता, मेरी तो कोई सहायता हो ही नहीं सकती, उनकी निराशा दूर करने का हमने यहाँ पहल करी है कि हम उनकी सहायता के लिए इस फोटोग्राफ के माध्यम से उनका ट्रीटमेंट करेंगे। और ख़ास तौर पे हम उनको कोई भी ऐसी रेमेडी करने के लिए नहीं कहते जिसके लिए उनको बाहर जाना पड़े या बहुत अधिक खर्चा करना पड़े। हम सिर्फ ये चाहते हैं कि वो व्यक्ति सिर्फ अपना फोटोग्राफ भेजे और बाकी सब हम पे छोड़ दे, और विद इन फिफ्टीन डेज़ हम ये क्या assure you within fifteen days अपने रिजल्ट्स को वो महसूस करे कि हाँ, जिस दिन उसको ये रेमेडी स्टार्ट होती है और उस दिन से पंद्रह दिन के बीच में वो व्यक्ति खुद हमें अनुभव बताएगा कि हाँ साहब मुझे रिलीफ है। पर इसके लिए सबसे पहली चीज़ है कि आप अग्रसर हों, इस चीज़ पर विश्वास करके चलें कि हाँ ये हो सकता है, क्योंकि हमें आदत सर पड़ गई है बहुत कुछ करने की। अब हमें कहा जाए कि कुछ मत करिए, सिर्फ एक फ़ोटोग्राफ भेज दीजिए, तो कैसे यकीन हो, क्योंकि हमें तो आदत है कर्म कांड करने की।
हम्म।
तो इसीलिए आपको बार बार इससे हट के एक बात कह रहा हूँ कि ऐसी आदतों को थोड़ा सा हमें छोड़ना होगा। अब एडवांसमेंट का टाइम आ गया है। अब वो ज़माने लद गए कि हमें फ़ोन मिलाने के लिए कहीं पीसीओ पे जाना पड़ता था, एसटीडी बूथ पे जाना पड़ता था। अब हर आदमी के पास मोबाइल है, ये सुविधा है। अगर आज से 50 साल या 100 साल पहले किसी को कहा जाए कि मोबाइल जैसी कोई चीज़ होती तो मुझे लगता है शायद उसे यकीन तक ना हो, पर आज ये सारा कुछ संभव है।
जी।
तो यही फोटोग्राफ के माध्यम से आप भी अपने जीवन में सुख ला सकते हैं।
जी।
तो कृपया इस चीज़ को समझते हुए इस चीज़ का लाभ अवश्य लें।
इसको समझें, इसको जानें और अपने जीवन की हर परेशानी को आप दूर करें। बहुत आसान सा तरीका। देखिए, मैं मैं ये रोज़ाना मैं ये महसूस कर रही हूँ कि आपके जीवन की परेशानियों को दूर करने के लिए बहुत आसान आसान तरीके ज़रिए आपके सामने आ रहे हैं, लेकिन आप, आपको अभी भी समझ में नहीं आ रहा तो यहाँ पे फिर आपकी ही कमी है। और अगर चाहते हैं अपने जीवन की परेशानियों को दूर करना, संपर्क कर सकते हैं। नंबर्स बार बार आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश किए जा रहे हैं। और अब हम लाइव करेंगे और चार मिनट का उसके बाद करेंगे।
कर लो कर लो।
सर दो तीन तीन मिनट में ख़त्म कर दीजिए वैसे। हाँ। अच्छा, यहाँ पर एक प्रश्न मैं आपसे और जानना चाहूँगी, वास्तु किससे संबंधित जब बात हो ही रही है। अगर किसी सोसाइटी का वास्तु खराब है मान लेते हैं, तो सोसाइटी में तो बहुत सारे लोग रहते हैं, तो क्या वहां पर जितने भी लोग रहते हैं वो सब परेशान होंगे?
देखिए, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न इसलिए है ये, ख़ास तौर पे हम हर प्रश्न को ये कहते हैं, पर ख़ास तौर पे ये इसलिए महत्वपूर्ण है, जो ख़ास तौर पे बहाने ढूंढते हैं वास्तु को ये कहकर नकारने के, तो वो कहते हैं भाई सबका वास्तु खराब है, बताइए सब खराब है।
हाँ।
इस विषय में आप सबसे पहले देखिए कि आपकी किस्मत खराब है तो आपके लिए हर चीज़ प्रभावशाली हो जाएगी। इसका उदाहरण इस तरह से लीजिए, एक व्यक्ति उस माहौल में बैठा हुआ है जहाँ सबको कोई दिक्कत नहीं है, पर उसको छींक आ रही है। अब दूसरे को इन्फेक्शन हुआ तो वो क्यों हुआ? बाकी अगर चार लोग बैठे थे तो उनको क्यों नहीं हुआ? कहीं ना कहीं उसका हम ये मान के चलते हैं कि उसका इम्यूनिटी सिस्टम या उसकी रोग क्षमता जो है वो कमज़ोर थी। तो उसी प्रकार से जब आपकी ग्रह दशा कमज़ोर होती है तो निश्चित तौर पर वास्तु वहाँ पर प्रभावशाली हो जाता है। पर वास्तु को हम इस तरह से लेते ही नहीं हैं, हम तो ये सोचते हैं कि हमेशा इफेक्टिव है। वास्तु अगर प्रभाव दिखाता है तो एक स्लो पॉइजन की तरह देता है, धीरे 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 आपके जीवन पर इसके प्रभाव बढ़ते हैं। पर हम देखते हैं कि हम ये सोच रहे हैं कि साहब तुरंत कुछ होने वाला है, जैसे कुछ कोई आके बाहर से मारेगा या कुछ ऐसा करेगा तो हमें प्रभावित करेगा। नहीं, अगर आपके मुख्य द्वार में कोई दोष है या किसी प्रकार का वास्तु दोष आपके घर में है तो वो धीरे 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 आपको प्रभाव दे रहा है। और कई बार आपकी सफलता की सीढ़ियों का रास्ता का रोड़ा बन रहा है, पर हमें उस वक्त दिखता नहीं है, हमें लगता है हमें जो मिल रहा है बहुत है, पर कहीं उससे ज़्यादा आपको मिल सकता था, पर आप उस चीज़ से वंचित रह जाते हैं। तो कृपया इन अगर बारीकियों को अगर आप समझ लें तो ये बहाना बहुत अच्छा नहीं है आपके लिए कि साहब पूरी बिल्डिंग का वास्तु गलत है तो मुझे अकेले को क्यों दोष दे रहा है। हो सकता है कि उन बाकी लोगों के दस लोग अगर रहते हैं एक फ्लोर के अंदर एक बिल्डिंग में, तो दस लोगों में से नौ लोगों की गृह स्थिति अच्छी है और आपकी ख़राब है, और अगर आप चेक करना चाहें तो कर सकते हैं। उदाहरण के लिए मैं साउथ फेसिंग का उदाहरण देता हूँ। मैंने एक व्यक्ति से बात करी, उन्होंने कहा, मैंने उनको कहा कि साउथ फेसिंग के मकान में नहीं रहिए, तो उन्होंने सीधा उठते ही मुझे कहा कि साउथ में रहने वाले सब दुखी होंगे, <laughs> साउथ फेसिंग में सब दुखी होंगे। मैंने कहा भाई इतना क्रोधित मत होइए, एक छोटा सा काम करिए, मेरा कहना मान के अपनी गली के अंदर जितने मकान हैं आपके, उनका एक एंट्री रजिस्टर बनाइए और सबसे जाके पूछिए सबसे सब ज़्यादा समस्या नॉर्थ वालों को है या साउथ वालों को है। और उन्होंने बिल्कुल ऐसा निरीक्षण किया और निरीक्षण में पाया कि साउथ के अंदर सत्रह घर थे और सत्रह में से जो व्यक्ति थे बारह लोग इतने ज़्यादा ग्रसित थे, रोग ग्रसित भी और ख़ास तौर पे पीड़ाओं से ग्रसित थे, जबकि नॉर्थ के अंदर वही सत्रह घर सामने थे, सत्रह में से सिर्फ उनको तेरह लोग मिले जो उन्होंने ये कहा कि साहब हमें कोई दिक्कत नहीं है, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म। जी।
और उनमें से जो बाकी परेशानी मिली तो उनकी भी कुछ पत्रिकाओं को देखा गया और पाया गया कि हाँ वहाँ समस्याएं थी। तो कहने का मतलब है यहाँ एक चीज़ समझ में आ जाती है कि ये रेशो हमें बताती है कि साउथ हमें ज़्यादा इफेक्ट देता है, और अगर वास्तु कहीं गड़बड़ है और एक बिल्डिंग या किसी की बात करते हैं तो वहाँ क्या दिक्कत हो सकती है। और ये ज़रूरी नहीं कि अगर बिल्डिंग का वास्तु गलत है तो बिल्डिंग को तोड़ा जाएगा, आप उसके और निराकरण कर सकते हैं, अपने इंटीरियर को इस तरह डिज़ाइन कर सकते हैं कि आप उससे लाभ ले सकें, आप उससे बच सकें।
जी।
बहुत से रास्ते हैं, पर कृपया आप इन चीज़ों को समझें, इन बारीकियों को समझें और वास्तु का पूर्ण लाभ लें।
बहुत से रास्ते हैं और एक सबसे अच्छा रास्ता जो कि आचार्य जी की तरफ जाता है। कई बार तो हम फंसे होते हैं दो राह में और सोचते हैं बीच पे खड़े होकर कि किस तरफ जाएं, लेकिन जब एक ही रास्ता है आपके पास तो आप क्यों सोच रहे हैं आप? मुझे लगता है अपने घर के वास्तु को या फिर कोई भी समस्या है उसको दूर करना आपके लिए नितांत आवश्यक है। संपर्क कर सकते हैं, फ़ोटो भेज सकते हैं व्हाट्सएप के थ्रू, ईमेल के थ्रू, कोरियर के थ्रू जाकर मुलाकात भी कर सकते हैं। नंबर्स बार बार आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश किए जा रहे हैं। बहुत अच्छा लगा आपसे बातचीत करके, बहुत सुंदर तरीके से आपने बताया कि वास्तु कितना अहम योगदान रखता है हमारे जीवन में, जीवन की परेशानियों को बढ़ाने में और साथ ही साथ उन्हें कम करने में। स्टूडियो में आए, बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।
नमस्कार।
और दर्शकों, फिर होगी आप सभी से मुलाकात, फिर जानेंगे जीवन की जो परेशानियां हैं इनको हम कैसे दूर कर सकते हैं, वो भी सरलतम तरीके से। पर फिलहाल हमें दीजिए आज्ञा, नमस्कार।